स्वागत और अभिनंदन। आज यात्रा में होने के कारण वीडियो देर से अपलोड हो रही है। आप लोगों को प्रतीक्षा कराया, इंतज़ार कराया, इस बात का मुझे खेद है, लेकिन फिर मैं आ गया आपकी सेवा में उपस्थित होने के लिए। कई सारे लोगों के मन में सवाल रहते हैं और समाचार पत्रों के माध्यम से, टीवी चैनल्स के माध्यम से दिखाया जाता है कि जो हिंदू महात्मा हैं, पुजारी हैं, पंडा हैं, वो लोग धर्म की आड़ में ज़्यादा कुकर्म करते हैं, यौन शोषण करते हैं, ऐसा प्रचार में बताया जाता है, दिखाया जाता है। लेकिन आज एक बात मैं आपको बड़े मज़े की बताऊंगा कि जो मुसलमान मौलाना होते हैं वो हिंदू बाबाओं से कई गुना ज़्यादा सेक्स करते हैं, महिलाओं का यौन शोषण करते हैं, कभी हलाला के नाम पे और कभी कुरान शरीफ, कुरान मजीद पढ़ाने के नाम पे कई कई बालिकाओं के साथ में रेप करते हुए पाए गए हैं। अब आप कहेंगे लेकिन उसकी जानकारी तो पब्लिकली आउट नहीं की जाती है, पब्लिश नहीं किया जाता है। तो आपकी जानकारी को एक मैं रहस्य की बात बता दूं, कई सारे मुसलमान जो समझदार हैं, जो जागरूक हैं, वो मेरे मिलने वाले हैं, उनसे कभी हंसी मजाक में, दिल्लगी में बातचीत हो जाती है कि आखिर क्या कारण है आपके यहाँ जो ये चीज़ें लाइट में नहीं आती हैं। तो वो मुसलमान जो हमारे भाई बंधु हैं, जिन्होंने मुझे यह राज की बात बताई, आज मैं पब्लिकली बता रहा हूँ ताकि मुसलमानों को घमंड ना हो, मुसलमानों को अपनी कमियां दूर करना चाहिए और बाबाओं के ऊपर लांछन लगाना, उंगली उठाना या मज़ा लेने की कोशिश ना करें। सबसे पहले बात तो अगर <clears throat> हिंदू समाज का कोई बाबा या पुजारी किसी अनैतिक कार्य में पकड़ा जाता है तो निश्चित रूप से जो हिंदू है, हिंदू बहुत भोला है या फिर कहो बेवकूफ़ है। पिचासी परसेंट हिंदू भोला है या फिर कहो कि वो बुद्धिहीन है, मंद बुद्धि है, दूरदृष्टि का अभाव है। जब कोई पुजारी या बाबा जब पकड़ा जाता है किसी मंदिर में या किसी आश्रम में, तो वो तुरंत ही उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराते हैं।
या फिर अखबारों में निकलवा देते हैं, समाचार चैनल वालों को बुला लेते हैं। अब इसे चाहे तो हिंदुओं की आप समझदारी कहिए कि वो पाप को दबा के नहीं रखना चाहते हैं, वो गंदगी को छुपा के नहीं रखना चाहते हैं, वो कुकर्मी को दंडित कराना चाहते हैं, उसकी भर्त्सना कराना चाहते हैं। चाहे तो इसे समझदारी समझ लो या फिर बेवकूफ़ी, आपको तय करना है। अब इसी स्थान पर होता क्या है, मस्जिदों में भी ऐसा होता है। कभी बालिकाएं जो कुरान शरीफ पढ़ने जाती हैं उनके साथ भी उनकी छातियों को दबाते हुए मैंने वीडियो वायरल देखे हैं। उनके गालों को चूमते चाटते हुए मैंने कई मौलानाओं को देखा है। मैं वो वीडियो अगर अपलोड करूंगा तो मेरा यूट्यूब चैनल बंद हो सकता है। दूसरी बात, हमारे मुसलमान मित्रों ने ये बताया कि महाराज जी हमारे यहाँ भी ये खूब होता है। अब खूब होता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, अगर कोई मौलाना पकड़ गया किसी लड़के के साथ कुकर्म करने में, बच्चे के साथ या बालिका के साथ, तो उसको थोड़ा बहुत मार पीट के उसको चुपचाप विदा कर देते हैं, उसकी अखबार में नहीं निकालते हैं। और हम सोचते हैं, मुसलमानों का सोचना है कि जो कुकर्म हो गया वो वापस नहीं होगा, लेकिन मुसलमान समाज की बदनामी होगी। तो मुसलमान या तो चालाक है या फिर बेवकूफ़, क्योंकि वो बुराई को दबा देता है। आज तुम जिस मौलाना के लिए जिसने पाप किया है, कुकर्म किया, अनैतिक कार्य किया है, अगर तुम चुपचाप उसे विदा कर देते हो तो वो दूसरी जगह फिर उसके लिए अपना मौका मारेगा, हाथ साफ करेगा, क्योंकि उसको पता है जो मुसलमान कम्युनिटी है, मुसलमान समाज है, वो बदनामी से डरता है कि हिंदू उसकी मजाक बनाएंगे। और इसी कारण से कई सारे मौलाना कई कई लड़कियों के साथ, कई कई औरतों के साथ, कई कई बीवियों के साथ ऐसे कई अनैतिक अनाचार करते पाए गए हैं। और ऐसे दुराचार के मामले हिंदुओं की अपेक्षा कई गुना ज़्यादा हैं। अगर किसी के लिए ऐतराज हो, यदि किसी को मेरी बात बुरी लगती हो, तो वो अपने अल्लाह की कसम खा के बताए, क्या उसके जो मौलाना है, मौलवी हैं, क्या उनमें दुराचार की कमी पाई जाती है? क्या वो कम बड़े कुकर्मी हैं? अरे जो हलाला के नाम पे तुम्हारी औरतों को अपने साथ रखते हैं, तीन दिन अपने साथ लेटाते हैं, उनके साथ रेप करते हैं, उनके साथ संभोग करते हैं, सेक्स करते हैं, लेकिन वही बात, अब आप कहोगे ये तो हमारे यहाँ पे परंपरा है, रिवाज है। तो अगर ये तुम्हारे यहाँ रिवाज है, परंपरा है, कोई बात नहीं, चालू रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। और अपनी औरतें, लड़कियों को, पत्नियों को मौलाना को सौंपते रहिए, हमें कोई ऐतराज़ नहीं। लेकिन ये कहना बंद कर दीजिए, ये सोचना कि हिंदुओं में बाबा ज़्यादा कुकर्मी है। हिंदू तो समझदार है, हिंदू गंदगी को छुपा के नहीं रखता है, हिंदू उसको बाहर फेंक देता है। उसके लिए जो है, आज आपने देखा कि आसाराम पर एक रेप का केस लगा, हालांकि एक पक्ष से मैं कह सकता हूँ, वो हो सकता है कि राजनीतिक षड्यंत्र भी हो, क्योंकि जब उन्होंने कुछ किया तो उस समय ना तुम थे ना हम थे, है ना। और भारत में तो ऐसा है कि पाँच पाँच सौ रुपये में औरतें किसी को भी बदनाम करने में पीछे नहीं है। पाँच सौ रुपये में रेप का मुकदमा आप किसी के भी खिलाफ, तुम मेरे खिलाफ भी लिखा सकते हो। हो सकता है कि आने वाले समय में मेरी प्रतिष्ठा को, मेरी प्रसिद्धि को देख के जाने कितने बाबाओं के, जाने कितने मौलानाओं के और जाने कितने षड्यंत्रकारियों के दिमाग में षड्यंत्र चलेगा कि इस बाबा को भी नीचा दिखाया जाए। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आसाराम बेगुनाह है, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि वो गुनहगार हैं, क्योंकि इसका साक्ष्य हमारे पास नहीं है। अब तुम कहोगे कि सीबीआई की रिपोर्ट, वो सब अलग की चीज़ है। सीबीआई हो, पुलिस हो, ये सब बिकती है और जिसकी सत्ता होती है उसके हिसाब से रिपोर्ट देते हैं, वो वैसी ही जांच करते हैं, क्योंकि सीबीआई वालों के भी बच्चे हैं ना, पेट पालना है उनके लिए भी, नौकरी में रहना है तो सरकार के खिलाफ जांच नहीं दे सकते हैं। हाँ, आसाराम ने एक बहुत बड़ी गलती ये करी थी कि बीजेपी को सपोर्ट किया था। साधु संतों को, किसी पार्टी विशेष को खुलेआम सपोर्ट नहीं करना चाहिए, ये गलती तो उन्होंने की। और जबकि आपने देखा होगा कि उनकी वीडियो, जो कई वीडियोस आती हैं फेसबुक पे या यूट्यूब पे, कि आसाराम के साथ में, आसाराम के कार्यक्रमों में मोदी को भी देखा गया था, मोदी भी उनकी बड़ाई कर रहे थे, पैर छू रहे थे, है ना। और ये अमित शाह को भी देखा, आडवाणी को भी देखा, राजनाथ को भी देखा, लेकिन इन हिंदुओं के मुंह से कभी ये नहीं निकला, इन नेताओं के मुंह से, कि आसाराम हो सकता है एक परसेंट बेगुनाह हो, इनकी पुनः जांच कराई जाए। तो हम हिंदुओं में ऐसा नहीं, अगर कोई गलत करता है तो उसके सरेआम खुलेआम उसकी बेइज्जती कराई जाती है, भर्त्सना किया जाता है। तुम लोगों की तरह नहीं कि अपनी अपनी औरतें तुम सौंप देते हो हलाला के नाम पे। तुम्हारा रिवाज है ये ठीक है, लेकिन कहना बंद कर देना कि तुम्हारे यहाँ कम कुकर्मी है। हमारे यहाँ एक कुकर्मी भी होता है तो उसको तुरंत ही पर्दाफाश कर दिया जाता है, लेकिन तुम्हारे यहाँ तो परंपरा है, रिवाज है। Thank you so much. इस जानकारी से कुछ सीखने की कोशिश करें और हिंदू भाई बहन इस वीडियो को शेयर करें। ओम शांति, ओम क्रांति।